एक नमक बेचने वाला रोज अपने गधे पर नमक की थैली लेकर बजार जाता था, रास्ते में उन्हें एक नदी पार करना पड़ता था, एक दिन नदी पार करते वक्त गधा अचानक नदी में गिर गया और नमक की थैली भी पानी में गिर गई, चुंकि नमक से भरा थैला पानी में घुल गया और इसलिए थैला ले जाने के लिए बहुत हलका हो गया, इसकी वज़े से गधा बहुत ही खुश था, अब फिर गधा रोज वही चाल चलने लगा, इससे नमक बेचने वाले को काफी नुकसान उठाना पड़ता, नमक बेचने वाले को गधे की चाल समझ में आ गई और उसने उसे सबक सीखाने का फैसला किया, अगले दिन उसने गधे पर एक रोई से भरा थैला लाद दिया, अब गधे ने फिर से वही चाल चली, उसे उम्मीद थी कि रोई का थैला अभी भी हलका हो जाएगा, लेकिन गीला रोई, कपास, ले जाने के लिए ब हमेशा साथ नहीं देता है, हमेशा हमें अपने बुद्धी का भी इस्तमाल करना चाहिए,